की परतें खुल रही हैं। अब मैं एक बार अजीज खान साहब आपके पास आ रही हूं, क्योंकि वहां पर Yogi Adityanath प्रचार के लिए ऐसा ऐसा लग रहा है कि Yogi Adityanath विपक्ष के ट्रम्प कार्ड हो गए कि उन पर जितना हमला करोगे उतना फायदा हमें मिलेगा। ऐसा क्यों हो गया अजीज खान साहब?
देखिए सुचरिता जी, आप इस बात को जानती हैं कि जम्मू और कश्मीर में आज bjp की वो हालत है जो शायद कभी bjp ने सोचा भी नहीं होगा।
हाँ,
अभी आप कश्मीरी पंडितों की बात कर रही थी और बड़ी हमदर्दी जताने की बात हो रही थी। मैं कह रहा हूं कि ये वही bjp है जिसने वायदा किया था कश्मीरी पंडितों को बसाने की, उनको तमाम सुविधाओं से लैस करने की। आज कश्मीरी पंडित अपने आप को ठगा महसूस कर रहा है, उसके साथ धोखा हुआ है। एक भी कश्मीरी पंडित को न्याय नहीं मिला। पहली बात, दस साल से आप समझिए वहां एल जी बैठे हैं, किस कदर वो चाहते तो वहां तमाम तरीके की फैसिलिटीज को दे सकते थे, लेकिन नहीं दिया। क्यों नहीं दिया? क्योंकि ये कहते कुछ और हैं, करते कुछ और हैं, ये सिर्फ तुष्टिकरण की राजनीति करते हैं। ये एक पहलू बता दें। दूसरी बात आपको बता दें कि इन्होंने बड़े बड़े दावे किए थे, वायदे किए थे कि मैं कश्मीर के लिए बहुत कुछ कर दूंगा, कश्मीर को मैं स्वर्ग बना दूंगा, स्वर्ग है पहले और भी बेहतर करूंगा। लेकिन सच ये है कि आज कश्मीर की जो आवाम है वो अपने आप को बहुत ठगा महसूस कर रही है।
तो इसीलिए mehbooba mufti ने कहा कि Yogi Adityanath को जेल में डाल दो।
वहां पर किसी प्रकार का कोई विकास आज कश्मीर, अरे सुनिए ना, अरे भाई आप आप नहीं कंप्लीट करने दीजिए प्लीज।
Yogi Adityanath को जेल में डालने से सारे समाधान मिल जाएंगे mehbooba mufti को।
अरे सुनिए भाई, अब आप इधर उधर की बात ना करिए, बात मुद्दे के करिए।
नहीं नहीं, आप आप मुद्दे पर नहीं बोल रहे हैं ना अजीज खान साहब।
नहीं सुनिए ना, अरे प्लीज प्लीज आप, अरे बहुत बहुत इंपॉर्टेंट जी, बात बात सुनिए ना।
Yogi Adityanath को जेल में डाल दो, ये सोल्यूशन है।
अरे भाई सुनिए ना आप प्लीज, अब आप मुद्दे पे बात नहीं करेंगे, जो अहम बात है सुनिए आप।
सर मैं मुद्दे पर ही बात करती हूँ, मुद्दे से आप भटक रहे हैं।
ना तो वहां कोई फैक्ट्री लगाया इन्होंने, किसी तरीके की कोई इंडस्ट्री नहीं, फैक्ट्री नहीं। सुनिए ना मेरी बात प्लीज, वहां समस्या क्या है आप समझिए ना मेरी बात, समझ लीजिए समझ लीजिए।
बोलिए।
बेरोजगारी बेइंतहा है, गरीबी बेइंतहा है। वहां के बच्चे बेरोजगारी और गरीबी से इस कदर पीड़ित हैं कि वो नशे नशे के आदी हो गए हैं। हकीकत यह है कि उन, उन नशा करते हैं।
और किसने उन्हें नशे के आदी बनाया, किसने उनके हाथों में पत्थर
ये
क्या मैं बोल सकती हूँ?
थमाए? सर ये भी सवाल है, ये भी सवाल है।
सुनिए ना, bjp ने, अरे सुनने, अरे भाई सुनेंगे नहीं बात, आप सुनेंगे
नहीं नहीं, सुनने की बात नहीं है ना अजीज खान साहब। मेरा मतलब ये है, मैं जानती हूं आप कश्मीर से आए हैं, आप बहुत दिन कश्मीर में
दावे तो बड़े बड़े
क्या मैं बोल सकती हूँ?
रहे, थोड़े दिन, मुझे पता है ये बात, लेकिन आज टॉपिक क्या है उस पर तो बोलिए।
अरे सुनिए ना, अरे सुन तो लीजिए <laughs> अरे सुन तो ले, सुनेंगे नहीं आप।
मेरा मतलब यह है, कश्मीर में कश्मीर के मुद्दों की बात होगी क्या योगी को जेल पहुंचाने की बात होगी? क्यों हो रही है कश्मीर के मुद्दों के बारे में? आपने इतने मुद्दे गिना दिए, इतने mehbooba mufti ने नहीं गिना है।
देखिए सुचरिता जी, मुझसे अगर सवाल है तो मुझे बात करने दे, मुझे मौका दे, मैं अपनी बात को रखूं।
बोलिए ना प्लीज, बोलिए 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 सर, बोलिए।
अगर मुझसे सवाल है तो।
हम ही से पूछ रही हैं। देखिए सुचरिता जी, मैं वही कह रहा हूं, देखिए कश्मीर की आवाम को क्या चाहिए?
हाँ जी,
दो वक्त की रोटी और सुकून से दो वक्त की रोटी उनको चाहिए। लेकिन ये bjp दावे तो बड़े बड़े करती रही, वायदे बड़े बड़े करती रही, लेकिन आज कश्मीरी परेशान है।
हम्म,
जम्मू और कश्मीर के लोग पूरी तरह से बहुत पीड़ित हैं। इसलिए वो चाहते हैं कि ऐसी निकम्मी सरकार ये दूर दूर तक ना आए, चाहे वो माननीय योगी जी जाएं या माननीय मोदी जी जाएं, कोई भी जाए। भाषण से देश नहीं चलता है, भाषण से प्रदेश नहीं चलता है, किसी की रोजी रोटी भाषण से नहीं चलती है। उसके लिए काम आपने क्या किया, काम आपने क्या किया?
बिल्कुल।
बड़े बड़े वायदे, बड़े बड़े दावे, ये सब देखिए कोरे कागज हैं।
क्या मैं
मैं आपको बता दूं, हकीकत यह है कि वहां की आवाम, वहां की आवाम को सुविधा चाहिए, वहां की आवाम को तरक्की के
तो Yogi Adityanath, हाँ,
सुचेता जी,
साथ, वो तरक्की चाहती वहां की आवाम, लेकिन वो तरक्की देने के बजाय आप तो इधर उधर हर कहीं ना कहीं वहां पर भी ध्रुवीकरण करने का प्रयास कर रहे हैं।
मैं एग्जैक्टली, ध्रुवीकरण का प्रयास कर रहे हैं। अब आप एक बात बताइए, ध्रुवीकरण का प्रयास वो कर रहे हैं लेकिन mehbooba mufti नहीं कर रही हैं। एक बार मैं सुशील पंडित जी के पास जाऊंगी, राधिका जी आ रही हूं आपके पास, मैं एक बार सुशील पंडित जी के पास जा रही हूं। सुशील जी, मेरा सवाल बड़ा सिंपल सा है, Yogi Adityanath यूपी में जो काम कर रहे हैं उस पर अजीज खान साहब की पार्टी सवाल उठाती रहती है। वो कहते हैं वो एनकाउंटर गलत कर रहे हैं, जातिवाद देखकर कर रहे हैं, वो कहते हैं कि वो एस टी एफ नहीं है, वो सरेआम ठोको फोर्स है। तो Yogi Adityanath पर तो इनके हमले यूपी वाले अलग हैं, लेकिन टारगेट एक कश्मीर वाला भी अलग है कि इन्हें जेल में डाल देना चाहिए क्योंकि ये बुलडोजर चलाते हैं। तो वहां पर तो कितने लोग हैं जिन्हें जेल में डाल देना चाहिए था बहुत पहले।
जी सुचरिता जी, नहीं, डॉक्टर अजीज खान साहब को मैं सुन रहा था, वो कह रहे हैं कि बेरोजगारी एक मुद्दा है। बेरोजगारी कहाँ मुद्दा नहीं, बेरोजगारी न सिर्फ कश्मीर में मुद्दा है, पूरे देश में मुद्दा है, पूरी दुनिया में मुद्दा है। बेरोजगारी हमारी अर्थव्यवस्था को लेकर के, और पिछले गुज़िश्ता सालों में जो कोविड आया, जो वॉर्स हुई हैं, जो इकोनॉमी का डिक्लाइन हुआ है, बेरोजगारी का उस, उससे सीधे सीधे लेना देना है। लेकिन कश्मीर का जिहाद बेरोजगारी के लिए नहीं है। कश्मीर का जिहाद राजमार्ग या टनल बनाने के लिए नहीं है, हवाई अड्डों के लिए या इंडस्ट्री के लिए नहीं है। वहां ये जुलूस नहीं निकलते थे, पत्थरबाजी इसलिए नहीं होती थी कि हमें काम चाहिए, कि महंगाई है, कि कारखाने नहीं आ रहे हैं। माफ कीजिएगा, कश्मीर में जो भारत को चुनौती है वो देश की अखंडता को लेकर के है। वो इस्लामियत का जो एक भयावह चेहरा है जिहाद, उसको लेकर के है, जिसके इक्के दुक्के वाकयात यूपी में गाहे बगाहे होते रहते हैं। वो कश्मीर में सर चढ़ के बोलता है। वो हिंदुओं का पलायन एक बहुत बड़ा मुद्दा है। कश्मीर घाटी को हिंदुओं से खाली करा लिया गया, जैसे कुछ जिले आज उत्तर प्रदेश में खाली कराए जा रहे हैं, गांवों में लोग हिंदू पलायन को मजबूर है। कश्मीर की पूरी की पूरी घाटी खाली करा ली गई है।
और वहां कलाशनिकोव है, बम है, जो खेत के सेब के बागानों में नहीं उगते हैं। भारत में कारखाने नहीं है उसके, पाकिस्तान से आते हैं। कश्मीर की चुनौती ये है। तो इसको बेरोजगारी कह के, महंगाई कह के, कारखाने कह के, काम धंधा कह करके मत बरगलाइए। कश्मीर में चुनौती भारत की अखंडता को है और योगी जो चेहरा है और जो उनका ट्रैक रिकॉर्ड है वो इसी जिहाद से निपटने का एक कारगर उपाय के रूप में उभरा है। ये समझ लीजिए, जिस तरह इन्होंने जिहादियों को यू पी में नाके चनो चबवाए हैं, जिस तरह वहां पर अतिक्रमण रोका है, जिस तरह वहां माफिया मंगवाकर मुआवजे वसूल करवाए हैं आगजनी पर और दंगों पर, वो ब्रांड योगी का आज देश भर में सर चढ़ के बोलता है जिहाद के खिलाफ, और इसलिए कश्मीर में उनका स्वागत होता है।
हम्म हम्म
इसलिए इस जिहाद पर कड़ाई से नकेल कसने के लिए योगी जी की की प्रतीक्षा होती है कश्मीर में। ये समझ लीजिए, इसको बेरोजगारी में मत बरगलाइए। रोजगार तो जिंदा रहे तो आएगा, मेहनत करें, पढ़े लिखें तो आएगा, उद्यम करें तो आएगा, लेकिन जान रहे तभी ना आएगा।
हाँ, आज
आप वहां टिक पाए अपने घर बार के साथ तभी ना आएगा।
अच्छा वकार भाटी साहब भी जुड़ गए हमारे साथ। मैं एक बार जरा बताना चाहती हूं कि आज Yogi Adityanath की रैलियां थी, गृह मंत्री अमित शाह की रैलियां थी। पीओके पर सीएम योगी का एक बड़ा बयान आया। वो कह रहे हैं कि पीओके फिर जेएनके का हिस्सा होना चाहिए। यहां के चुनाव यहां के चुनाव देखकर पीओके के लोग भी चाहते हैं कि वहां चुनाव हो और उस तरह से हो जैसे यहां हो रहे हैं। वो ये भी कह रहे हैं कि टुकड़े टुकड़े गैंग को मतदाताओं का संदेश भी उन्होंने कहा दुनिया में जेएनके को लेकर दुष्प्रचार किया गया और कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस पीडीपी ने आतंक का वेयरहाउस इसे बना दिया था। अब आप देखिए, आतंक के वेयरहाउस पर दहाड़े हैं Yogi Adityanath, उन्होंने ये बात कही।